Hello and welcome back everyone. दोस्तों बात करेंगे कौन से वो stocks हैं जो अभी आप खरीद सकते हो। देखिए मार्केट अभी लाइफ टाइम हाई पर चल रही है, लगभग तिरसठ हजार के आसपास फ्राइडे के सेशन में सेंसेक्स बंद हुआ है और इसका लाइफ टाइम हाई जो है वो 63,600 है। तो लाइफ टाइम हाई के बहुत पास क्लोजिंग दी है। थर्सडे के सेशन में इसने अपना लाइफ टाइम हाई क्रिएट किया था 63,635 के आसपास का। तो देखिए ये जो हमारी मार्केट में रैली चल रही है, पिछले तीन महीने से ये तेजी चल रही है। अप्रैल के पहले सेशन से ये बढ़नी शुरू हुई थी मार्केट, लगभग 30-31 मार्च के आसपास से मार्केट बढ़नी स्टार्ट हुई थी और अब बढ़ते बढ़ते देखिए अप्रैल मई जून तीन महीने हो गए मार्केट नॉन स्टॉप बढ़ी है। तीन महीने में जितनी बार भी इसमें गिरावट आई है, जो भी डिप्स आई है, उन्हें बाय कर लिया गया और मार्केट ने अपना fresh life time high create किया पिछले हफ्ते। तो देखिए अब ये सवाल ये बनता है, अब मार्केट लाइफ टाइम हाई पे है, क्या ऐसे में यहाँ पे आपको कोई stocks बाय करने चाहिए? कौन से वो stocks हैं जो मैं बाय कर रहा हूँ? क्या आपको भी कोई stocks यहाँ पर बाय करने चाहिए, या फिर जो भी stocks आपने पिछले कुछ महीनों में खरीदे हैं या पिछले कुछ सालों में खरीदे हैं जिनमें आप प्रॉफिट बुक करना चाहते थे, ऑलरेडी नहीं किया है, तो क्या आपको उनमें प्रॉफिट बुक करना चाहिए? तो ये सारी चीजें जो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, अभी मार्केट लाइफ टाइम हाई पे, अभी मैं यहाँ पर कोई भी stocks नहीं खरीद रहा हूँ और जो stocks पिछले तीन महीने छह महीने पहले मैंने आपको कुछ stocks दिए थे उन सभी stocks में मैंने अपना प्रॉफिट बुक कर लिया। अगर आप भी चाहो तो आप भी अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हो। मार्च के एंड में मैंने आपको तीन stocks दिए थे, एक दिया था मैंने हीरो मोटर्स, एक बीपीसीएल और सन फार्मा। ठीक है, ये तीन stocks दिए थे। सन फार्मा और बीपीसीएल जो थे वो ट्रेडिंग पिक थी। बीपीसीएल में हमारा स्टॉप लॉस लगा था, दो परसेंट का लॉस हुआ था। सन फार्मा में हमें चार परसेंट का प्रॉफिट था और हीरो मोटर्स हमने इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से लिया था, उसमें हमें थर्टी थ्री परसेंट का प्रॉफिट हुआ है। इससे पहले मैंने आपको पांच स्टॉक पिक्स दिए थे क्रिसमस पर, दिसंबर एंड में। उन पांचों stocks पिक्स ने, वो पांचों हमारी इन्वेस्टमेंट के पिक्स थे, उन पांचों स्टॉक पिक्स में हमें काफी शानदार प्रॉफिट हुआ है। ग्लेनमार्क में हमें साठ परसेंट का प्रॉफिट हुआ है और बिंदो फार्मा में भी हमें साठ परसेंट का प्रॉफिट हुआ है, विप्रो में हमें आठ परसेंट का प्रॉफिट हुआ है, हमारा राजा में दस परसेंट और आईआरएफसी में थर्टी सेवन परसेंट। तो पिछले छह महीने में ये दो बार मैंने आपको स्टॉक पिक्स दी थी। एक मैंने आपको क्रिसमस पे दी थी, पच्चीस छब्बीस दिसंबर के आसपास वीडियो बनाई थी, उसमें पांच stocks दिए थे, उस वो लगभग आपको आठ दस परसेंट से लेके तीस या साठ परसेंट का रिटर्न उन्होंने आपको दिया अगर आपने उनको तब खरीदा था। और मार्च के एंड में तीस इकतीस मार्च के आसपास भी मैंने आपको तीन stocks दिए थे, हीरो मोटर, बीपीसीएल, सन फार्मा, उसकी भी परफॉर्मेंस मैंने डिस्कस कर ली है। तो अब देखिए अगर आपने मार्च के एंड में ये stocks लिए थे, हीरो मोटर, बीपीसीएल या बीपीसीएल में तो चलो आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया होगा, अगर आपने एग्जिट कर दिया होगा तो वहां पे हमने आपको 339 के आसपास दिया था और 332 रुपीस पे इसका स्टॉप लॉस था, सात रुपए का स्टॉप लॉस था जो हमारा हिट हो गया था। तो देखिए, अगर आपने हीरो मोटर्स खरीद रखा था तो 3000 के आसपास का टारगेट हमने बनाया था और वो हमारा अचीव हो गया था। तो I hope आपने टारगेट्स बुक कर लिए होंगे। तो यहाँ पर पहले बात करूंगा, अगर आप कोई भी stocks लेकर बैठे हो ट्रेडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो आपने सोचा था तीन महीने, छह महीने या एक साल तक रखोगे, तो यहाँ पे अच्छा मौका है, आप उनमें अपने प्रॉफिट बुक कर सकते हो। मार्केट लाइफ टाइम हाई पे है। तीन छह महीने में मार्केट, पिछले तीन महीने में मार्केट इतनी तेजी से भागी है, मिड कैप स्मॉल कैप सभी बीस तीस चालीस पचास पचास परसेंट रिटर्न उन्होंने दे दिए। तो ये अच्छा टाइम है, आप अपना प्रॉफिट बुक यहाँ पे कर सकते हो। अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, कुछ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से खरीदा था, उसमें तो हम कभी भी प्रॉफिट बुकिंग नहीं करते, क्योंकि उसमें जो हमारा इन्वेस्टमेंट होराइजन होता है दो साल, तीन साल, चार पांच साल, जितने के लिए भी हमने खरीदा होता है उसके लिए हम उसको होल्ड करते हैं। तो यहाँ अगर देखिए आपने ट्रेडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ भी लिया था तो अभी मेरा सजेशन ये है आप अपने प्रॉफिट्स बुक कर लो। और अभी लाइफ टाइम हाई पे मार्केट है, यहाँ पर मैं पर्सनली कुछ भी नहीं खरीद रहा। अगर आप खरीदना चाहो तो एच डी एफ सी बैंक और एच डी एफ सी का शेयर खरीद सकते हो अगर आप खरीदना चाहो तो। देखिए लार्ज कैप स्टॉक है, चार्ट काफी अच्छा लग रहा है मुझे, लेकिन मैं नहीं खरीद रहा इसको क्योंकि ये एक लार्ज कैप स्टॉक है, इसमें देखिए बहुत ज्यादा मूवमेंट आती नहीं है और मार्केट लाइफ टाइम हाई पे है। ये जो टाइम है इसमें सब लोग अपना प्रॉफिट बुक करना पसंद करेंगे, जिन्होंने भी पिछले दो महीने या तीन महीने पहले कुछ भी खरीदा था, अब प्रॉफिट बुक करना एक सेंसिबल डिसीजन होगा। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कोई भी स्टॉक पिक नहीं दे रहा, यहाँ पे मैं अभी कुछ भी बाय नहीं कर रहा हूँ, बल्कि मेरे जो भी stocks ट्रेडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने लिए हुए थे, मैंने उनमें ऑलरेडी अपना प्रॉफिट बुक कर लिया पिछले हफ्ते। और अगर आपने भी ट्रेडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से कोई stocks होल्ड किए हुए तो यहाँ पे आप अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हो। तो मैं आपको प्रॉफिट बुकिंग के लिए क्यों कह रहा हूँ, क्या मुझे लगता है यहाँ से मार्केट अब नीचे आएगी? देखिए मार्केट नीचे आएगी या नहीं आएगी अगले कुछ दिनों में पता चल जाएगा। निफ्टी 18,500 के नीचे निकलता है तो आप मान के चल सकते हो इसमें फिर से करेक्शन जो है स्टार्ट हो जाएगी। अभी तो देखिए अप ट्रेंड में ही है, लाइफ टाइम हाई के आसपास ही क्लोज हुए, क्या पता मंडे के सेशन में यहाँ से फिर ऊपर बढ़ चले और फिर से लाइफ टाइम हाई क्रिएट करने की कोशिश करे, 19,000 तक जाए। लेकिन समझदारी ये है जो भी stocks आपने बाय किए हुए उसमें यहाँ प्रॉफिट बुक कर लेना ही सही रहेगा। और अभी कोई भी stocks खरीदने का आपको शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से कोई मुझे नहीं लगता कि अच्छी कोई अपॉर्चुनिटी बन रही है, क्योंकि पिछले तीन महीने में मोस्टली stocks 20, 30, 40, 50% बहुत ईजिली बढ़ गए हैं। तो यहाँ अब प्रॉफिट बुकिंग जरूर आ सकती है। मार्केट के सेंटिमेंट्स की बात करूं, मार्केट की व्यू की बात करूं, मुझे क्या लगता है अगले कुछ दिनों में मार्केट कहां रह सकती है अगले कुछ महीनों में। देखिए तीन महीने नॉन स्टॉप बढ़ी है, तो देखिए या तो यहाँ पर अब ये कंसोलिडेट करेगी, इतनी इजीली और ज्यादा ऊपर नहीं जाएगी, और अगर कंसोलिडेट नहीं करती तो क्या पता इसमें करेक्शन भी आ जाए, और अगर कंसोलिडेट नहीं करती तो यहाँ पर करेक्शन भी आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। तो अभी देखिए कोई भी मैं stocks नहीं खरीद रहा हूं, अगले कुछ महीनों में जब भी कोई भी स्टॉक खरीदूंगा जरूर वीडियो बनाऊंगा और आपको भी बताऊंगा।
तब तक इंतजार करो, जल्दबाजी मत करो। मार्केट अच्छे से ऊपर जा चुकी है, अभी प्रॉफिट बुकिंग का टाइम है, नई खरीदारी का ये टाइम नहीं है। चलिए अब बात करता हूं मेरे मार्केट की व्यू की, मुझे क्या लगता है यहां से मार्केट कहां जा सकती है। देखिए, सबसे पहले मैं बात करूंगा, पिछले हफ्ते यूरोप में सेंट्रल बैंक्स ने आ, फिर से इंटरेस्ट रेट्स बढ़ाए हैं, तो ये बहुत ही एक नेगेटिव चीज़ है stock market के लिए। कॉन्टिन्यूसली जो ये है इंटरेस्ट रेट्स बढ़ रहे हैं, यूएस में भी बढ़ रहे हैं और ये यूरोप में भी बढ़ रहे हैं और दुनिया की बाकी जगहों पर भी बढ़ रहे हैं, तो ये थोड़ी सी एक नेगेटिव चीज़ है stock market के लिए। यहाँ जिस तरह से इतनी तेज़ी से इंटरेस्ट रेट बढ़े हैं जो यूरोप में बढ़े हैं, यहाँ बहुत ही हाई प्रोबेबिलिटी बनती है कि कुछ कुछ एक्सीडेंट टाइप ऑफ सिचुएशन बन सकती है। जैसे अभी कुछ महीनों पहले आपने यूएस में देखा था काफ़ी सारे बैंक्स डूब गए, वहाँ सिलिकॉन वैली बैंक था और भी काफ़ी सारे बैंक्स थे जो इतनी तेज़ी से इंटरेस्ट रेट्स बढ़ने की वजह से डूब गए। तो ऐसा कुछ ना कुछ हो सकता है कि यूरोप में भी हो जाए। तो अगले छः महीने बहुत क्रिटिकल हैं। जिस तरह से ब्याज की दरें बढ़ी हैं, जिस तरह से इंटरेस्ट रेट बढ़े हैं, इसका इंपैक्ट डेफिनेटली इंडस्ट्री पे, कंपनीज पे ज़रूर आएगा। तो अगले तीन छः महीने थोड़े से क्रिटिकल रहेंगे। यहाँ से मार्केट कॉन्टिन्यूसली मेरे हिसाब से तो ऊपर नहीं जानी चाहिए। यहाँ पे अभी भी देखिए हम एक रेंज बाउंड मार्केट में ही हैं। 2021 अक्टूबर में जो निफ्टी ने हाई लगाया था उसके पास में ही खड़े हैं, अठारह हज़ार पाँच सौ छह सौ के आसपास का हाई था 2021 अक्टूबर का, और मार्केट फ्राइडे के सेशन में भी यही अठारह छह सौ पैंसठ पे ही बंद हुई है। तो अभी भी हम एक रेंज बाउंड मार्केट है। निफ्टी की सत्रह हजार के आसपास अच्छा सपोर्ट है और उन्नीस हजार के आसपास रेजिस्टेंस है। तो इतनी इजीली मुझे नहीं लगता यहाँ से और ज्यादा बड़ी रैली यहाँ से आ सकती है। आपको निफ्टी बीस हजार तक जाता हुआ दिख सकता है। अगर मार्केट यहाँ से ऊपर जाती भी है तो बहुत ही सिलेक्ट कंपनीज यहाँ से बढ़ेंगी, लार्ज कैप stocks या बहुत ही अच्छी क्वालिटी stocks बढ़ेंगे यहाँ से। मिड कैप, स्मॉल कैप और ओवरऑल मार्केट में आपको तेजी की उम्मीद नहीं लगानी चाहिए। तो ये टाइम है प्रॉफिट बुकिंग का। यहाँ पे अभी भी कुछ भी खरीदारी की आ, सेंस नहीं बनती है। यहाँ पे एटलीस्ट मैं तो कुछ भी नहीं खरीद रहा। तो अगला कुछ टाइम मैं वेट करूंगा, एक महीना दो महीना करेक्शन की वेट करेंगे। मार्केट में डिप आती है, करेक्शन आती है तो फिर से हम अपने पसंदीदा stocks खरीदेंगे और एक वीडियो बना के आपको मैं बताऊंगा जो भी stocks मैं खरीदूंगा। तो तब तक आप भी वेट कर सकते हो। तो चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Bye bye, take care.